हेलो दोस्तों, welcome back to the TechBishal YouTube channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस Bluetooth headset डिवाइस को जो है अपने इस Windows 11 PC के साथ में कनेक्ट करना सिखाने वाला हूं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग भी YouTube पर सर्च करते हुए आए हैं कि how to connect Bluetooth headset to Windows 11 PC, इन दोनों डिवाइसेस को कनेक्ट करना सिखाने वाला हूँ, वो भी सिर्फ एक क्लिक में।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
नहीं नहीं नहीं, इसके लिए आप लोगों को जो है कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा जो कि मैंने इस वीडियो में अच्छे से बताई है। अगर आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं कि इन दोनों डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट कैसे किया जाएगा तो हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे इस Tech Bishal YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस भी जरूर कर दीजिएगा।
नहीं।
तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। हे दोस्तों, अपने Bluetooth headset को laptop से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले जो है आप लोगों को अपने हेडसेट के पावर बटन को प्रेस करके रखना है, यानी कि थ्री टू फाइव सेकेंड। अब इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है कि विंडोज़ की के साथ में एक्सप्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आप लोगों के सामने एक मेन्यू ओपन हो जाएगा जिसमें आप लोगों को सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। इसमें चले जाइएगा। कुछ इस तरीके से इंटरफेस अब आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा। अब लेफ्ट साइड में आप लोग देख सकते हैं कि Bluetooth एंड डिवाइसेस के नाम से एक सेटिंग ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अब इसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Bluetooth का ये जो ऑप्शन है फिलहाल में टर्न ऑफ किया हुआ है, तो सबसे पहले आपको इसे क्लिक करके ऑन कर लेना है। जैसे ही ये ऑन हो जाता है दोस्तों, तो इसका एक शॉर्टकट भी जो है डायरेक्टली नीचे नोटिफिकेशन बार में यहाँ पर ऐड हो जाएगा, जो कि आप लोगों को पहले देखने के लिए नहीं मिल रहा था। अब इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है कि ऐड ए डिवाइस पर क्लिक करना है। यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे, तो Bluetooth वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब आपका Bluetooth headset का जो भी नाम है वो यहाँ पर आप लोगों को लिस्टिंग में देखने के लिए मिलेगा। अपना Bluetooth का नाम कंफर्म करने के बाद में सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि आप लोगों को अपने हेडसेट में भी जो है किसी तरीके का कनेक्टेड का साउंड सुनाई देगा। अब आप देख सकते हैं कि आप लोगों को कनेक्टेड दिखाई देगा और जो है इसी के पीछे डिस्कनेक्ट का ऑप्शन भी देखने के लिए मिलेगा। सिंपली डन कर दीजिएगा। अब आपके laptop में जो कुछ भी आप साउंड प्ले करेंगे वो आपको अपने इस हेडसेट के अंदर सुनाई देगा। अगर आप लोग डायरेक्टली किसी दूसरे डिवाइस को ऐड करना चाहें तो आपको अंदर इतना जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल यहाँ से Bluetooth पर जाइएगा, डबल टैप कर दीजिएगा, जिससे कि आप लोग जो है यहाँ पर पहुँच जाएंगे। फिर से आपको जो है ऐड डिवाइस पर क्लिक करना है और यहाँ से Bluetooth को सिलेक्ट करके जो भी डिवाइस आप ऐड करना चाहें उसे यहाँ से बड़ी ही आसानी से ऐड कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि वो Bluetooth headset ही हो, इसके अलावा किसी भी टाइप का Bluetooth डिवाइस आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं।
अगर Bluetooth ऑप्शन अगर आप लोगों को यहाँ पर भी देखने के लिए नहीं मिल रहा है और स्टार्ट बटन पर क्लिक करके Bluetooth टाइप कर रहे हैं और तब भी अगर आप लोगों को Bluetooth ऑप्शन नहीं मिल रहा है और ना ही अगर वो जो है एक्टिवेट हो रहा है या ऑन ऑफ हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आपके Laptop के अंदर Bluetooth ड्राइवर्स इंस्टॉल नहीं है। इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा कि सिंपली अपने दिस PC की प्रॉपर्टीज़ के अंदर जाइएगा और यहाँ से अपने Laptop के प्रोसेसर के अकॉर्डिंग जो है आप लोगों को Bluetooth के ड्राइवर्स इंस्टॉल करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर ये जो प्रोसेसर है AMD Ryzen 3 ये जो आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है, तो आपको जो है इसके लिए ड्राइवर्स डाउनलोड करना होंगे। सिंपली आप लोग गूगल डॉट कॉम पर जाइएगा और यहाँ पर जाने के बाद में आप लोगों को जो है लिखना है इसके पीछे Bluetooth ड्राइवर, जिससे कि आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे और फिर आप लोगों को जो है Bluetooth के drivers and download and install कर लेना है। I hope guys आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें मैंने आप लोगों को how to connect Bluetooth headset to Windows 11 PC के बारे में बताया है, क्योंकि प्रीवियस वीडियो मैंने आप लोगों को Windows 10 PC के अंदर कनेक्ट करना सिखा दिया था। अगर आपको दोस्तों हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करिएगा, इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा, क्योंकि sharing is caring. So okay guys, this is Tech Bishal YouTube channel signing off, bye bye.